हेलो दोस्तों, my name is Tanu, welcome to the session. हम CTET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को डिस्कस कर रहे थे और उसी क्रम में आज हम ईवीएस के ईवीएस का सेकंड वीडियो बना रहे हैं। सेकंड वीडियो है ये ईवीएस के लिए। तो इसके पहले मैंने ईवीएस का एक और वीडियो बनाया था और वो EVS Pedagogy पर बेस्ड था। तो EVS Pedagogy की ये सेकंड वीडियो है और ये जो क्वेश्चन पेपर है वो एक जनवरी एक जनवरी 2022 का क्वेश्चन पेपर है और इसी क्वेश्चन पेपर को आज हम करेंगे। हम पेडागॉजी वाले पार्ट को डिस्कस कर रहे हैं। पहले पेडागॉजी वाले पार्ट को डिस्कस करेंगे, उसके बाद अलग playlist में कंटेंट वाले पार्ट का भी वीडियो बनाया जाएगा। तो हम आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है कि अपनी कक्षा के पर्यावरण, अपनी कक्षा चार के पर्यावरण अध्यक्ष के विद्यार्थियों के रचनात्मक आकलन के लिए उपयुक्त कार्य का चुनाव कीजिए। क्वेश्चन में बोल रहा है कि अपनी कक्षा के, अपनी कक्षा चार के पर्यावरण अध्यक्ष के, पर्यावरण अध्यक्ष नहीं होगा, पर्यावरण अध्ययन होगा, टाइपिंग मिस्टेक है ये। अपनी कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के विद्यार्थियों के रचनात्मक आकलन के लिए उपयुक्त में से कौन सा चुनाव बेस्ट होगा? चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा चुनाव बेस्ट होगा? चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा ऑप्शन जो है वो बेस्ट होगा जो कि विद्यार्थियों के रचनात्मक आकलन को बढ़ावा देगा? क्लास फोर्थ के बच्चे हैं तो तैरने और डूबने के पाठ पर उत्तर, प्रश्न उत्तर लिखना, तो ये रचनात्मकता को बढ़ावा नहीं देगा। डूबने और तैरने की प्रक्रिया का अवलोकन करने के लिए क्रियाकलाप करना, तो क्रियाकलाप करना जो है वो ईवीएस में अच्छा माना जाता है। तैरने और डूबने की परिभाषा की व्याख्या करना, तो बिल्कुल भी नहीं, परिभाषा की व्याख्या करने से और रचनात्मक आकलन नहीं बढ़ेगा। उसके बाद जो वस्तुएँ डूबती हैं और तैरती हैं उनकी सूची याद करना, तो आप देख सकते हैं कि बहुत फंसाने की भी क्वेश्चन में कोशिश नहीं की गई है। जहाँ पे क्रियाकलाप वर्ड आता है, एक्टिविटी वर्ड आता है, बच्चे जो है वो एक्टिवली इंगेज्ड होते हैं जहाँ पे, वहाँ पे जो है रचनात्मक आकलन मतलब रचनात्मक चीज़ों का विकास होता है बच्चों में। तो यहाँ पे रचनात्मक आकलन की बात पूछा गया है, मतलब कि फॉर्मेटिव असेसमेंट की बात पूछी गई है। तो डूबने और तैरने की प्रक्रिया का अवलोकन करने के लिए क्रियाकलाप करना, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है वो क्या है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे अगर हम देखें कि एक सुटेबल असेसमेंट टास्क जो है वो चारों में से सेलेक्ट करना है क्लास फोर्थ के स्टूडेंट मतलब जो क्लास फोर्थ के ईवीएस के स्टूडेंट हैं उनके लिए। तो क्वेश्चन को राइट करवाना स्विमिंग पर तो ये तो ठीक नहीं है। Performing the activity to observe sinking and floating तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है कि मतलब एक्टिविटीज़ कराना। तो बी ऑप्शन जो है वो सही है और एक्सप्लेन करवाना डिफिनेशन को एक्सप्लेन करवाना या फिर लिस्ट को याद करवाना तो ये सब जो है वो ठीक नहीं है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। हमारा आज का दूसरा क्वेश्चन क्या है कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कला और कौशल का समावेश करना चाहिए क्योंकि वह प्रोत्साहित करता है। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कला और कौशल का समावेश करना चाहिए क्योंकि वह किसको प्रोत्साहित करता है? सृजनात्मकता को करता है, सहपाठी सीखने को करता है, कक्षा में अनुशासन को करता है या समावेशन को करता है। तो कला और कौशल का समावेश करता है। वैसे तो चारों ऑप्शन सही हो सकते हैं, लेकिन हमें बेस्ट की तरफ़ जाना है। पहली बात तो अगर चार ऑप्शन दिए होंगे तो चारों सही हो सकते हैं, लेकिन चार ऑप्शन साथ में कहीं पर नहीं दिए गए। तो इसमें से आप कौन सा काट सकते हैं? तो पहला तो है कि क्रिएटिविटी मतलब कि सृजनात्मकता तो इसको तो काट नहीं सकते हैं। कला और कौशल का समावेश से इसको बढ़ावा मिलेगा। सहपाठी को सीखने, सहपाठी सीखने को भी इसको भी नहीं काट सकते हैं और समावेशन को भी काट नहीं सकते हैं। लेकिन कक्षा में अनुशासन जो है वो एक गौड़ बात हो जाएगी तो यहाँ पे हम इसे काट सकते हैं। यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन जो है वो सही होगा? तो हमारा डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। ए बी सी डी होता तो वो भी सही हो सकता था, लेकिन यहाँ पे आपका ए बी और डी सही होगा। क्वेश्चन में पूछा गया है कि art and craft should be integrated in EVS teaching because it promotes. तो आर्ट एंड क्राफ्ट को जो है ईवीएस के टीचिंग में इंटीग्रेट किया गया है, एकीकृत किया गया है, समाहित किया गया है, क्योंकि यह किसको प्रमोट करते हैं। तो आर्ट एंड क्राफ्ट जो है वो क्रिएटिविटी को प्रमोट करते हैं, पीयर लर्निंग को मतलब साथ साथ ये काम किए जाते हैं। ऐसा तो है नहीं कि आर्ट एंड क्राफ्ट हम सिर्फ अकेले बनाएँगे, हम मतलब अपने सहपाठियों के साथ बनाते हैं, तो पीयर लर्निंग को भी ये बढ़ावा देता है और क्लास में डिसिप्लिन को मेंटेन करता है, ऐसी कोई बात नहीं है। और इंक्लूजन को मतलब सभी बच्चे जो है वो साथ साथ सीखते हैं, सभी बच्चे जो है वो साथ साथ सीखते हैं, तो वहाँ पे इंक्लूजन को भी बढ़ावा मिलता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ही सही होगा, यहाँ पे डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ही सही होगा। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कक्षा चार के विद्यार्थियों को थीम आश्रय के लिए कौन सी युक्ति पूछताछ को प्रोत्साहित करती है? कक्षा चार के विद्यार्थी, कक्षा चार के विद्यार्थियों को थीम आश्रय के लिए कौन सी युक्ति जो है वो पूछताछ को प्रोत्साहित करती है? तो कक्षा चार का एक विद्यार्थी आ, मतलब कक्षा चार के विद्यार्थियों को थीम मतलब ईवीएस में आपने थीम पढ़े होंगे थीम पढ़े होंगे सब थीम पढ़े होंगे। नहीं पढ़ा है तो मैं आपको आ, उसका एक लिस्ट दे दूँगी आप उसको याद कर सकते हैं। तो कक्षा चार के विद्यार्थियों को एक थीम है आश्रय के लिए कौन सी युक्ति पूछताछ को प्रोत्साहित करेगी? आश्रय का मतलब आश्रय मतलब एक थीम है आश्रय आश्रय का मतलब शेल्टर। तो उसके लिए कौन सी ऐसी चारों में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि पूछताछ को मतलब क्वेश्चन आंसर को प्रोत्साहित करेगी? तो विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के घरों के चित्र एकत्र करने के लिए कहना, विभिन्न प्रकार के आश्रय का चित्र साझा करना, या फिर विभिन्न मकान निर्माण स्थलों पर जाने के उपरांत विद्यार्थियों को अपने अनुभव सुनाने के लिए कहना, या फिर देश के विभिन्न आश्रय पर एक पावर पॉइंट प्रस्तुत करना। एक पावर पॉइंट जो है वो प्रस्तुत करना। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारा कौन सा ऑप्शन हो सकता है? तो घरों के चित्र एकत्र करने से जो है वो पूछताछ को ये प्रोत्साहित नहीं करेगा, चित्र साझा करने से भी नहीं होगा और यहाँ पे पावर पॉइंट की प्रस्तुतिकरण से भी नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो क्या कह रहा है कि मकान निर्माण स्थलों पर जाने के उपरांत विद्यार्थियों को अपने अनुभव को सुनाने के लिए कहना, मतलब बच्चे जो है वो खुद उन निर्माण स्थलों पर जाएँ और वहाँ पे उन्होंने क्या देखा, कैसे देखा, मतलब किस तरीके से उस उन्होंने वहाँ पे अवलोकन किया, ये सब बातें जो है वो बच्चे जब वहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे, देखेंगे, जानेंगे तो उनको वो अपने अनुभवों को क्लासरूम को में सुनाने के लिए कहना कि उन्होंने क्या सीखा, क्या देखा, क्या कैसे। तो इससे बच्चों को क्या होगा कि वो अपने अपने मतलब अपने क्वेश्चंस को पूछ पाएँगे, अपने आप को मतलब प्रदर्शित कर पाएँगे क्लास में, अपने आप को दिखा पाएँगे, अपने विचारों को व्यक्त कर पाएँगे। इससे उनको बहुत सारे फ़ायदा हो जाएगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो यहाँ पे बिल्कुल ही सही है। और यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। इसमें चारों में से ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है जो कि प्रमोट करती है इंक्वायरी को while teaching the theme shelter? Class fourth के बच्चों को शेल्टर का थीम पढ़ाते समय चारों में से ऐसी कौन सी आ, ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि इंक्वायरी को मतलब पूछताछ को, क्वेश्चन आंसर को प्रमोट करता है चारों ऑप्शन में से। तो asking students to collect pictures of different type of houses, मतलब अलग अलग प्रकार के हाउसेस के पिक्चर को कलेक्ट करना, तो ऐसा तो है नहीं। Sharing picture of different type of shelter, अलग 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 टाइप के शेल्टर्स का पिक्चर शेयर करना, इससे भी नहीं होगा।
यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक होगा। क्यों होगा? क्योंकि बच्चे जो है वो अपने एक्सपीरियंस को खुद ही नैरेट करेंगे, खुद ही सुनाएंगे क्या उन्होंने कंस्ट्रक्शन हाउस पर देखा वहाँ पे। और एक पावर पॉइंट प्रदर्शित कर देना, इससे भी नहीं होगा। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। और अगला क्वेश्चन क्या है? प्राथमिक कक्षाओं का पर्यावरण अध्ययन वह विषय क्षेत्र है जिसमें एकीकरण है। प्राथमिक कक्षाओं का पर्यावरण अध्ययन वह क्षेत्र है जिसमें एकीकरण है। मतलब इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें भी ये क्वेश्चन आया था और यहाँ पर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि पर्यावरण अध्ययन में, पर्यावरण के अध्ययन में किन विषयों को समाहित किया जाता है क्लास वन से लेके फाइव के बीच में। तो विज्ञान और पर्यावरणीय शिक्षा के संप्रत्यय और मुद्दों को इसमें सामाजिक विज्ञान को छोड़ दिया गया है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसमें सिर्फ सामाजिक विज्ञान को रखा है, इसमें विज्ञान और पर्यावरण को छोड़ दिया गया है, इसलिए ये भी गलत हो जाएगा। विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को रखा गया है लेकिन पर्यावरण को छोड़ा गया है, ये भी नहीं होगा। यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन होगा, इसमें विज्ञान भी होता है, सामाजिक विज्ञान भी होता है और पर्यावरणीय शिक्षा के संप्रत्यय और मुद्दों को भी शामिल किया जाता है। ये क्वेश्चन जो है वो मैक्सिमम टाइम पूछा गया है, तो आप इसको मतलब अच्छे से समझ लेंगे कि क्लास वन से लेके फाइव के बीच में पर्यावरण में विज्ञान को, सामाजिक विज्ञान को और पर्यावरणीय संप्रत्यय को शामिल किया जाता है। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पे देखें कि EVS the primary classes classes is a subject area which integrative, किसको इंटीग्रेट करता है? तो the concept and issues of science, social science and environmental education. यहाँ पर डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। और अगला क्वेश्चन अगर हम देखें तो अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से प्राथमिक स्तर के पर्यावरण अध्ययन का क्या उद्देश्य है? चारों ऑप्शन में से प्राथमिक स्तर के पर्यावरण अध्ययन का क्या उद्देश्य है? तो लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों पर सीखने वालों को संवेदनशील बनाना, या फिर स्थानीय उपलब्ध सामग्रियों से सरल प्रारूपों का विकास करना, विद्यार्थियों को उच्च प्राथमिक विज्ञान संप्रत्यय के लिए क्रमिक रूप से तैयार करना, विद्यार्थियों को अपने उनके आस पड़ोस में उपलब्ध व्यावसायिक विकल्पों की ओर अभिमुख करना। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन में से जो है वो कौन सा ऑप्शन सही है? प्राथमिक स्तर के पर्यावरण अध्ययन का क्या उद्देश्य है? तो लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों पर सीखने वालों को संवेदनशील बनाना। यहाँ पे चारों ऑप्शन में से आप इस ऑप्शन को पकड़ सकते हैं कि लैंगिक भेदभाव से संबंधित जो भी मुद्दे होते हैं वो सीखने वालों को उसके लिए संवेदनशील बनाना, उसके लिए जागरूक बनाना, उसके लिए जो है वो इमोशनली स्ट्रांग बनाना उसके लिए। और यहाँ पे अदर ऑप्शन अगर हम देखें तो स्थानीय उपलब्ध सामग्रियों का सरल प्रारूपों का विकास करना, तो ये उतनी चारों ऑप्शन में से पहला ऑप्शन ज़्यादा बेस्ट जा रहा है, क्योंकि पर्यावरण में हमारे आसपास की चीज़ों का अध्ययन करते हैं और लैंगिक भेदभाव जो है वो बहुत बड़ा मुद्दा है। और विद्यार्थियों को उच्च प्राथमिक विज्ञान संप्रदाय के लिए क्रमिक रूप से तैयार करना, तो यहाँ पे हम प्राइमरी स्तर की बात कर रहे हैं तो उच्च प्राथमिक की बात नहीं कर रहे हैं।
और विद्यार्थियों को उनके आस पड़ोस में उपलब्ध व्यावसायिक विकल्प भी बिल्कुल यहाँ पे सही नहीं है। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो सबसे ज़्यादा बेटर है चारों ऑप्शन में से कि लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों पर सीखने वालों को संवेदनशील बनाना, ए ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल ही सही है। चारों में से कौन सा जो है वो ऑब्जेक्टिव है? Objective of EVS at primary level पे ईवीएस को पढ़ाने का कौन सा ऑब्जेक्टिव होगा? तो तो मतलब बच्चों को सेंसिटाइज करना और बच्चों को सेंसिटाइज करना to issues related to gender discrimination gender discrimination के प्रति मतलब कि समाज, लैंगिक भेदभाव के प्रति बच्चों के अंदर, बच्चों को संवेदनशील बनाना सेंसिटाइज बनाना, संवेदनशील बनाने का मतलब यह है कि उन्हें भावुक बनाना, उन्हें जागरूक बनाना, उन्हें प्रोग्रेसिव बातें सिखाना उसके बारे में। नहीं तो वो अपने समाज, अपने आस पड़ोस के लोगों की तरह ही लड़की और लड़के में भेद करने लग जाएँगे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। और अगला क्वेश्चन है कि शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले पौधों के विभिन्न भागों जैसे कि जड़, तना और पुष्पों के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्यों से परामर्श करने के लिए कहा। इस क्रियाकलाप की अभिकल्पना की गई है। शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले पौधों के विभिन्न भाग जैसे कि जड़, तना और पुष्पों के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्यों से परामर्श करने के लिए कहा। इस क्रियाकलाप की अभिकल्पना की गई है। तो अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए तो ये बात है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखेंगे तो शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले विभिन्न भाग जैसे कि जड़, तना, पुष्प के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्य से परामर्श करने के लिए कहा। तो यह जो अभिकल्पना है वो क्या है? वो अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करेगा। यहाँ पे ये बात ठीक है। अदर ऑप्शन भी देख लेते हैं कि भोजन से संबंधित संप्रत्यय के विकास के सीखने को प्रोत्साहित करना, तो यहाँ से भोजन से संबंधित संप्रत्यय को नहीं सिखाया जा रहा। पाठ को अधिक आनंददायी और रुचिपूर्ण बनाने के लिए तो ऐसी बात भी नहीं है। ये चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन चारों ऑप्शन में से आपको बेस्ट की तरफ जाना है। विद्यार्थियों को विद्यार्थियों को भोजन के विषय में खुले मन से खोज करने के लिए अनुमति देना, तो ये भी नहीं है। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है कि अनुभवात्मक सीखने को अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए ये ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही, यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ही सही है।
और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त होगी? तो यहाँ पे दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को पर्यावरण अध्ययन को पढ़ाना है। तो कक्षा में सह, मिश्रित सहपाठी समूह बनाए जाएँ, किसी कार्य को पूरा करने के लिए अधिक समय दिया जाए, किसी भी कार्य को भागों में बांटे और प्रत्येक भाग को अलग से पढ़ाएँ, या फिर स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का अधिक उपयोग करें। तो यहाँ पे अगर हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पे बच्चा जो है वो दृष्टिबाधित है, उसको देखने में प्रॉब्लम हो रही है। तो कक्षा में मिश्रित सहपाठी समूह बनाएँ, तो मिश्रित सहपाठी समूह नहीं, यहाँ पे दृष्टिबाधित बच्चों की बात हो रही है। पूरा करने के लिए समय अधिक दें, या ये भी नहीं होगा, हमें बेस्ट वन की तरफ जाना है। किसी भी कार्य को भागों में बांटे और प्रत्येक भाग को अलग से पढ़ाएँ, ऐसा भी नहीं है। स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करें, स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करें, स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करें, क्योंकि जो जिन बच्चों के आंखों में प्रॉब्लम होती है वो टच करके पढ़ पाते हैं। जैसे कि ब्रेल लिपि होती है, जिसको आंखों में प्रॉब्लम होती है, जो अंधे बच्चे होते हैं उनके लिए ब्रेल लिपि का यूज़ किया जाता है। उसमें भी कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे छः डॉट्स होते हैं, उसको ही टच करके वो जानते हैं कि ये कौन सा वर्ड लिखा गया है। तो स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का अधिक उपयोग करना चाहिए अगर बच्चा दृष्टिबाधित है तो। यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। Which of the following strategy of teaching EVS to the visually impaired, मतलब विजुअली इम्पेयर्ड जो बच्चे हैं उनके लिए चारों में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि मतलब विजुअली इम्पेयर्ड मतलब कि दृष्टिबाधित बच्चों के लिए अपनाने चाहिए। तो यहाँ पे टैक्टाइल टीचिंग लर्निंग मटेरियल को अपनाना चाहिए, जिसे कि स्पर्श करके छू के हम समझ सकें, जैसे कि अंधे बच्चों के लिए ब्रेल लिपि होती है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना चाहिए वह कौन सा है? पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना है तो वह कौन सा है? पाठ के अंत में, पाठ के आरंभ में, जब विद्यार्थी आकलन के लिए प्रस्तुत है, या फिर शिक्षण अधिगम के दौरान। पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना है वह क्या है? तो शिक्षण अधिगम के दौरान आपको पता है कि पाठ के अंत में करने से कुछ नहीं होगा, पाठ के आरंभ में भी करना उतना इफेक्टिव नहीं होगा। जब मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं तो मैं बच्चों का आकलन क्या करूँगी। और जब विद्यार्थी आकलन के लिए प्रस्तुत है तब भी नहीं, चारों ऑप्शन में से हमें सबसे अच्छा ऑप्शन जो है वो डी है कि शिक्षण अधिगम के दौरान अगर हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं और उसी में पढ़ाते पढ़ाते बीच बीच में भी हम क्वेश्चंस पूछ रहे हैं या फिर किसी भी तरीके से हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि बच्चा जो है वो सीख पाया या नहीं, तो यह जो है वो शिक्षण अधिगम के दौरान ही होता है, जो कि मतलब पाठ को सीखते हुए ही कर लिया जाता है। तो ये कौन सा होता है? ये फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है जो कि शिक्षण अधिगम के दौरान होता है और बच्चों का सबसे बेस्ट आकलन जो है वो इसी समय होता है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल सही है।
The most appropriate stage of the lesson plan where students should be assessed while teaching EVS is, मतलब कि टीचिंग ईवीएस की टीचिंग करते समय चारों ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है वो कौन सा है कि बच्चों के, बच्चों का आकलन करने के लिए। तो at the end of the lesson मतलब कि लेसन के एंड के समय या फिर इंट्रोडक्शन के समय या फिर जो है वो जब बच्चे जो है वो ऐसे मतलब कि आकलन करने के लिए प्रस्तुत हो, उनका मन हो कि हाँ आप हमारा आकलन करिए, या फिर over the course of teaching learning मतलब कि शिक्षण अधिगम के दौरान जब हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं उसी दौरान हम उनसे क्वेश्चन पूछ लें, किसी भी तरीके से यह जानने की कोशिश करें कि जो है वो उन्होंने क्या सीखा है। तो यहाँ पे शिक्षण अधिगम के दौरान अगर मूल्यांकन किया जाता है तो वो बेस्ट मूल्यांकन होता है। फोर्थ ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है कि आपको अपने विद्यार्थियों के पर्यावरण अध्ययन परियोजना का आकलन करना है और उन्हें शीघ्र पुनर्निवेश देना है। आप आकलन के किस साधन का चुनाव करेंगे? चारों ऑप्शन में से बोला जा रहा है कि आप अपने चारों ऑप्शन में से बोला जा रहा है कि आप अपने विद्यार्थियों के पर्यावरण अध्ययन परियोजना का आकलन करना है आपको और उन्हें शीघ्र पुनर्निवेश भी देना है। आप आकलन के किस साधन का चुनाव करेंगे? पुनर्निवेश का मतलब क्या होगा? आ, उनको फीडबैक भी देना है, उनको फीडबैक भी देना है, मतलब बच्चों का हमें आकलन भी करना है और उन्हें शीघ्र ही फीडबैक भी देना है। तो आप इसमें से कौन से साधन का चुनाव करेंगे? अवलोकन करेंगे, क्रम निर्धारण मापनी का यूज़ करेंगे, जांच सूची का यूज़ करेंगे, या फिर सहपाठी आकलन का यूज़ करेंगे, या फिर आप सहपाठी आकलन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे? आप जांच सूची का प्रयोग करेंगे। अगर हम यहाँ पे देखें तो हम किसका यूज़ करेंगे? तो हम यहाँ पे जांच सूची का यूज़ कर सकते हैं। आप अपने विद्यार्थियों को, आप अपने विद्यार्थियों को अध्ययन परियोजना का आकलन करना है और उन्हें तुरंत ही फीडबैक भी देना है। आपको उन्हें तुरंत फीडबैक भी देना है। इसके लिए आप अवलोकन भी करेंगे, अवलोकन से तुरंत फीडबैक नहीं दे पाएंगे। क्रम निर्धारण मापनी से भी नहीं होगा, सहपाठी आकलन से भी नहीं होगा। चारों ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है वो क्या होगा? जांच सूची। चारों ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है इसमें क्या होगा? जांच सूची होगा, चेकलिस्ट होगा, जिसमें कि आप बच्चों का आकलन भी कर लेंगे और उसके अलावा उन्हें फीडबैक भी दे पाएंगे। चेकलिस्ट होता है मतलब कुछ योग्यताओं का समूह बना लिया जाता है और उसमें मतलब चेक चेक दिया जाता है कि हाँ इसके अंदर ये योग्यता है तो चेक, ये ये योग्यता है नहीं है तो यहाँ पे क्रॉस कर देंगे। इस तरीके से चेकलिस्ट बनाया जाता है। जैसे कि पांच क्राइटेरिया बना लिया जाएगा और उस क्राइटेरिया पर जो है वो चेक, अगर क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है तो उस पर हम चेक करेंगे, एक मतलब सही का निशान लगाएंगे, और क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा है तो हम क्रॉस का निशान लगाते हैं। You have to assess यहाँ पे क्या है कि you have to assess your students EVS project and give them quick feedback. उन्हें एसेस भी कर रहे हैं और वहाँ तुरंत ही फीडबैक भी हमें बच्चों को देना है। तो कौन सा असेसमेंट का टूल जो है वो सबसे बेस्ट होगा? तो रेटिंग या स्केल जो है वो बेस्ट नहीं होगा, ऑब्जर्वेशन भी नहीं होगा, पीयर असेसमेंट भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको बच्चों को प्रोजेक्ट को देखना भी है और उनको तुरंत ही फीडबैक देना है। तो आप चेकलिस्ट अगर निर्धारित कर लेते हैं कि हाँ इतनी इतनी क्वालिटीज़ होनी चाहिए और इनका ये प्रोजेक्ट जो है वो इस इस क्वालिटी को पूरा कर रहा है, इस क्वालिटी को पूरा नहीं कर रहा है, तो आप उनको बता सकते हैं कि हाँ ये क्वालिटीज़ ने आपके प्रोजेक्ट ने पूरा किया, इसने इस इसने मतलब आपके प्रोजेक्ट ने इस क्वालिटी को पूरा नहीं किया। तो आप उनको इमीडिएट फीडबैक जो है वो चेकलिस्ट के माध्यम से दे सकते हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और उसके बाद जो है वो अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है कि पर्यावरण अध्ययन में सीखने का आकलन करने का क्या उद्देश्य है। सीखने का आकलन करना है, सीखने के लिए नहीं करना है, सीखने का आकलन करना है, मतलब कि समेटिव असेसमेंट की बात आ रही है, मतलब कि हमने लर्निंग तो कर लिया, अब उसके बाद हमारा आकलन हो रहा है। जैसे कि शिक्षक विद्यार्थियों को उपलब्धि के विषय में जानकारी एकत्र करे, यह मूल्यांकन की अपेक्षा शिक्षण का एक मार्ग है। तो शिक्षण का एक मार्ग जो होता है वो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है, समेटिव नहीं होता है। यह विद्यार्थियों के द्वारा नवीन या नया ज्ञान में दक्षता प्राप्त करने के लिए प्रगति के विषय में प्रतिपुष्टि देता है। तो प्रतिपुष्टि देने के बाद जो है वो फॉर्मेटिव असेसमेंट करता है, ना कि समेटिव करता है। तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। और यह विद्यार्थियों के सीखने के बारे में सूचना देता है जिससे कि अगले चरण के लिए उन्हें सहारा दिया जाए। तो ये जो तीनों ऑप्शन जो है वो दिए गए हैं वो फॉर्मेटिव असेसमेंट के बारे में दिए गए हैं, लेकिन ये ऑप्शन यहाँ पे जो है वो समेटिव असेसमेंट मतलब कि सीखने का आकलन करने की बात करती है कि शिक्षक विद्यार्थियों को उपलब्धियों के विषय में, विद्यार्थियों की उपलब्धियों के विषय में जानकारी एकत्र करते हैं और उसके बाद रिजल्ट बना के उनको दे देते हैं। लेकिन जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है यह मूल्यांकन की अपेक्षा एक शिक्षण का मार्ग होता है। ये बात बिल्कुल आप लिख के रख सकते हैं। अगर आप कहीं पे नोट्स बना रहे हो तो आप नोट्स में ये बना सकते हैं कि जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है, रचनात्मक आकलन होता है, उसका गुण है कि यह मूल्यांकन की अपेक्षा शिक्षण का एक मार्ग है। यह विद्यार्थियों के द्वारा नवीन या नए ज्ञान में दक्षता प्राप्त करने की प्रगति के विषय में प्रतिपुष्टि भी देता है और यह विद्यार्थियों के सीखने के बारे में सूचना देता है जिससे कि अगले चरण में उन्हें सहारा दिया जा सके। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो समेटिव के बारे में है और तीन ऑप्शन जो है वो फॉर्मेटिव के बारे में है। तो हमें सीखने का आकलन करना है, इसलिए ए ऑप्शन सही होगा। अगर हमें सीखने के लिए ऑप्शन करना होता आकलन तो यहाँ पे नीचे के तीनों ऑप्शन सही हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या है, ए है। और अगर हम यहाँ पे देखें Objective of assessment of EVS learning, हमें ईवीएस के लर्निंग का असेसमेंट करना है, सीख चुके हैं बच्चे, तो उसके लिए चारों में से कौन सा ऑप्शन जो है वो सबसे बेस्ट होगा। तो यहाँ पे teacher gather information about the students achievement, बच्चों के बारे में, स्टूडेंट्स के बारे में जो है वो अचीवमेंट, उनकी अचीवमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन को एकत्र करना, तो ये ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। और फीडबैक देना के काम जो है वो फॉर्मेटिव करता है। उसके बाद आ, ये टीचिंग प्रोसेस जो है वो भी फॉर्मेटिव होता है और सपोर्ट बच्चों को नेक्स्ट स्टेप के लिए सपोर्ट भी जो है वो फॉर्मेटिव ही देता है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे हमारा बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्राथमिक कक्षा एक से कक्षा पाँच के लिए निम्नलिखित में से क्या स्तर होगा? तो आरंभिक स्तर, मध्य स्तर हो गया और बुनियादी स्तर हो गया। तो 2020 के अनुसार यहाँ पे अगर हम देखें 2020 के अनुसार आ, कक्षा क्या है, नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्राथमिक कक्षा एक से पाँच के लिए निम्नलिखित में से क्या स्तर होगा? आरंभिक स्तर होगा, मध्य स्तर होगा और बुनियादी स्तर होगा। तो यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे इन्होंने बुनियादी स्तर की भी बात किया था। क्लास वन टू फाइव की बात अगर हम करें तो यहाँ पे इन्होंने बुनियादी स्तर की भी बात की थी और आरंभिक स्तर की भी बात की थी, लेकिन मध्य स्तर जैसी कोई भी बात इन्होंने नहीं की थी। यहाँ पे 86 का जो है वो क्या आंसर हो जाएगा? 86 का जो है वो थर्ड वाला आंसर होगा कि नई शिक्षा नीति 2020 बीस के अनुसार प्राथमिक शिक्षा शिक्षण कक्षाओं में एक से पाँच के लिए आरंभिक स्तर की बात की गई थी और बुनियादी स्तर की बात की गई थी। आप इसको लिख कर रख लीजिए क्योंकि ये नई शिक्षा नीति जो है वो आप इसी तरीके से पढ़िए। जितने भी क्वेश्चंस मैं करवा रही हूँ आप एक साइड में नई शिक्षा नीति के बारे में उतार के रख लीजिए, उसी में से क्वेश्चन आपका नेक्स्ट एग्जाम में फंस जाएगा। तो यहाँ पे जो है वो यहाँ पे ए एंड सी है। ऐसा नहीं है कि आपको एक या या दो या दस क्वेश्चन मिलेंगे, आपको कम से कम जब मैं प्री CTET का पूरा क्वेश्चन पेपर आपको सॉल्व करवा दूंगी, आपको हर एक पेडागॉजी में ये, इससे क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे ही मिलेंगे। अगर यहाँ पे हम यहाँ पे अगर हम देखें अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन क्या है कि प्राथमिक स्तर पर निम्नलिखित में से क्या प्रक्रिया कौशल नहीं है? कौन सा जो है वो प्रक्रिया का कौशल नहीं है? तो प्रक्रिया का कौशल जो है वो कौन सा नहीं है? मानचित्रण करना कौशल नहीं है, क्रियाशील परिवर्तन को परिभाषित करना कौशल नहीं है, परिकल्पना की जांच करना कौशल नहीं है, या फिर तथ्यों का अनुस्मरण करना। तो यहाँ पे प्राथमिक स्तर को आपको देखना है। तो आप देख सकते हैं कि मानचित्रण करना, बच्चे जो है मैपिंग कर लेते हैं अपने दिमाग में, ये हो सकता है।
हमें नहीं ढूंढना है। क्रियाशील परिवर्तनों को परिभाषित करना ये भी हो सकता है, लेकिन अगर हाइपोथेसिस को टेस्ट करना, परिकल्पना की जांच करना, तो ये जो है वो प्राथमिक स्तर पे कभी नहीं हो सकता, क्योंकि ये हायर लेवल की बात होती है, हायर लेवल की बात होती है, ये रिसर्च में आती है परिकल्पना की जांच करना, तो इसमें तो नहीं हो सकता। तथ्यों को अनुस्मरण करना मतलब कि रिकॉल करना, तो ये हो सकता है, लेकिन परिकल्पना की जाँच करना तो कहीं से भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे जो है वो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। Which of the following is not a process skill at primary level पे कौन सा प्रोसेस स्किल नहीं है, तो मैपिंग हो सकता है और डिफाइनिंग वेरिएबल और ऑपरेशनली ये भी हो सकता है, रिकॉल फैक्ट भी हो सकता है, लेकिन हाइपोथेसिस को टेस्ट करना ये नहीं हो सकता। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है हमारा। और 87 हो गया। अब 88 नंबर वाले क्वेश्चन पे पहुँचते हैं कि थीम परिवार तथा मित्र निम्नलिखित में से कौन सा उसका मतलब परिवार और मित्र का कौन थीम है, परिवार और मित्र उसका उप थीम कौन सा है। तो जो चीज़ें जो हमें बनाते और जो हमें बनाते हैं और करते हैं, जो हम बनाते हैं और करते हैं, कार्य और खेल हो गया, और उसके बाद भोजन और जल हो गया, उसके बाद जो है वो हमारा आश्रय हो गया। तो आप देख सकते हैं कि थीम परिवार और मित्र में कौन सा उप थीम होगा। तो हमारा आश्रय तो एक थीम ही है, छः थीम है, छः थीम है, आपको छः थीम याद रखने हैं और उसके सब थीम भी याद रखने हैं। अगर आपके पास इसका लिस्ट होगा तो सही है, नहीं होगा तो मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगी। तो चीज़ें जो हम यहाँ पे क्या होगा, परिवार और मित्र का जो सब थीम होगा वो क्या होगा, वो होगा कार्य और खेल। आपको ऐसे ही इसको याद रखना है कि परिवार और मित्र का जो जो एक थीम है उसका सब थीम क्या होगा, उसका सब थीम जो है वो क्या होगा, कार्य और खेल होगा। तो यहाँ पे आ, कुछ ऐसा बात है नहीं, यहाँ पे आपको याद रखने वाली चीज़ है ये कि पर्यावरण में कुछ थीम दिए गए हैं, आप उसको याद रखेंगे क्योंकि उससे हर बार क्वेश्चन आते हैं, हर बार का मतलब है हर बार आते हैं। और which is a sub theme under the theme family and friend के बीच में जो है वो सब थीम क्या है, वर्क एंड प्ले हो गया, वर्क एंड प्ले हो गया। Things we make and do नहीं है ये, water and food and water भी नहीं है, our shelter भी नहीं है। सब थीम जो है वो फैमिली और फ्रेंड का जो है वर्क एंड प्ले हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अपसारी प्रश्न है जो पर्यावरण अध्ययन की अपसारी है, अपसारी, अपसारी का मतलब डाइवर्जेंट, जो पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका अपनी छात्राओं की सृजनात्मक क्षमता को प्रोत्साहित करने के लिए पूछेंगी। मृदा में, मृदा में प्याज के आ, मृदा में प्याज के आ, प्याज के बीजों को बोने से लेकर फसल काटने तक के कौन कौन से चरण हैं, कौन कौन से चरण हैं। उसके बाद जो है हमें डाइवर्जेंट थिंकिंग की बात करनी है। चरण तो जो है वो सबके लिए सेम ही होते हैं, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो भी वही सेम चरण होगा, किसी और से पूछेंगे तो भी वो सेम ही चरण होगा, क्योंकि वो एक ही सेम स्टेप में होता है। ये कन्वर्जेंट के लिए हो जाएगा। दिल्ली जैसे शहर में वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आप कौन सा कदम उठाएंगे, तो ये जो है वो हर व्यक्ति अलग अलग तरीके से बता सकता है। लवण के विलयन से आप कैसे पृथक करेंगे, इसका भी जो है वो एक स्टैंडर्ड तरीका होता है उसके ही तरीके से आप करेंगे। पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है? तो क्लोरोफिल के कारण होता है, इसके लिए सबका आंसर जो है वो सेम होगा। तो ये कन्वर्जेंट में आ जाएगा, ये भी कन्वर्जेंट में आएगा, ये भी कन्वर्जेंट में आएगा। और यहाँ पे आपको डाइवर्जेंट की बात करनी है, यहाँ पे आप डाइवर्जेंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आप डाइवर्जेंट की बात कर रहे हैं तो डाइवर्जेंट में यहाँ पे बी आएगा कि दिल्ली जैसे शहरों में वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आप कौन सा कदम उठाएँगे, तो यहाँ बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि विद्यार्थियों का, और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि विद्यार्थियों के द्वारा पर्यावरण अध्ययन के सीखने का गत्यात्मक, समग्र और अनुभवात्मक प्रकृति का उत्तम आकलन किया जा सकता है। विद्यार्थियों के द्वारा पर्यावरण अध्ययन के सीखने का गत्यात्मक, समग्र और अनुभवात्मक प्रकृति का उत्तम आकलन हम जो है वो किससे कर सकते हैं चारों ऑप्शन में से। तो बहुत बड़े बड़े शब्द दिए गए हैं, आप अनुभव को अगर देख लें, अनुभव वर्ड को ही लेकर चलें अगर, तो क्रम निर्धारण मापनी के द्वारा तो आप इसको अनुभव को नहीं दिखा पाएंगे, और पेपर पेंसिल परीक्षा के द्वारा भी नहीं दिखा पाएंगे। विश्वसनीय आकलन युक्तियों के द्वारा आप दिखा सकते हैं, आकलन युक्तियों के द्वारा दिखा सकते हैं। या फिर अगला ऑप्शन अगर आप देखें कि मौखिक परीक्षा के द्वारा, तो मौखिक परीक्षा से भी नहीं दिखा सकते, पेपर पेंसिल से भी नहीं दिखा सकते, और उसके बाद क्रम निर्धारण मापनी से भी नहीं दिखा सकते। इसलिए आपका यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो आंसर हो जाएगा कि विश्वसनीय आकलन युक्तियों के द्वारा आप अनुभवों को बच्चों को, बच्चों के अनुभवों को दिखा सकते हैं। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो सही होगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें कि dynamic, the dynamic holistic and experiential nature of EVS learning by the students is best assessment, मतलब डायनेमिक हो, होलिस्टिक हो, होलिस्टिक का मतलब पूरे तरीके से हो, और एक्सपीरियंशियल का मतलब है कि वो अनुभव भी किया गया हो। तो चारों चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा असेसमेंट का टूल है जो कि चारों ऑप्शन में से इन इस मतलब इन तीन पॉइंट को जो कि डायनेमिक है, होलिस्टिक है और एक्सपीरियंशियल है को बेस्ट तरीके से मेजर कर सकता है। तो ऑथेंटिक असेसमेंट असेसमेंट स्ट्रेटजीज, यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। रेटिंग स्केल इतना अच्छा नहीं है, पेपर पेंसिल भी अच्छा उतना नहीं है, ओरल टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं है। चारों ऑप्शन में से थर्ड ऑप्शन जो है वो सबसे बेस्ट है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारे चैनल के कंटेंट पसंद आ रहे हो और अगर आप हमारे वीडियोस को पसंद कर रहे हो तो आप प्लीज़ हमारे वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और भी वीडियोस बनाने का। तो आज के।